नमस्कार, NMF News पर आप सभी का बहुत स्वागत। मैं हूं आपके साथ Abhishek Pundir. 19 नवंबर की तारीख तो आपको याद ही होगी जब महाराष्ट्र में एक ब्लास्ट हुआ। ब्लास्ट हुआ कैश कांड का। विनोद तावड़े पर कांग्रेस पार्टी और बीजेपी के तमाम विरोधियों ने आरोप लगाए कि nalasopara की सीट पर चुनावी नतीजे बदलने के लिए होटल में पैसे बांटे जा रहे थे। रकम बताई गई 5 करोड़ रुपए। राहुल गांधी ने भी सेफ खोलकर दिखाई और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी धड़ाधड़ कर दी। लेकिन क्या एक सम्मानित नेता होने के नाते आप इतने लंबे वक्त से राजनीति में हैं, बिना किसी भी बात की पुष्टि किए हुए किसी भी आधी अधूरी चीज को आप ऐसे ही जनता में प्रचारित कर देंगे? क्या यह शोभा देता है mallikarjun kharge जैसे नेता को, राहुल गांधी जैसे नेता को, या फिर सुप्रिया श्रीनेत जैसे नेता को? लेकिन अब इस मामले में इस मामले ने करवट ली है और करवट ये ली है कि 5 करोड़ के बदले विनोद तावड़े ने 100 करोड़ रुपए का मानहानि का नोटिस mallikarjun kharge और राहुल गांधी को भेज दिया है। कहा है कि या तो माफी मांग लीजिए, अगर माफी नहीं मांगते हैं तो फिर इन 100 करोड़ रुपए का मुकदमा दर्ज करवाया जाएगा, क्योंकि मेरे साथ साथ पूरी पार्टी की छवि खराब करने की कोशिश की गई है चुनाव से ठीक एक दिन पहले, मतलब 24 घंटे पहले। क्या कुछ पूरा मामला है, कैसे अब बीजेपी इस मामले को हैंडल करेगी, बातचीत करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं सुमित शशांक, बीजेपी के प्रवक्ता। बहुत बहुत स्वागत सर आपका।
धन्यवाद।
ये जो पलटवार आपने किया है, हालांकि विनोद तावड़े जी शुरू से इस बात को कह रहे थे कि आप जांच करवा लीजिए, सीसीटीवी निकलवा लीजिए, मैं कोई पैसे नहीं बांट रहा था। तो पहला सवाल तो मेरा आपसे यही है कि क्या राहुल गांधी और mallikarjun kharge जैसे नेताओं को इतनी अपरिपक्वता का परिचय देना चाहिए?
देखिए, ये स्पष्ट रूप से पता चलता है कि ये लोग परिवारवाद की जमात चलाने वाले जो लोग हैं, पूरे देश में आपने देखा होगा कि जिस तरीके से इंडी अलायंस परिवारवाद की जमात चलाती है, चाहे लालू परिवार हो, चाहे मुलायम परिवार हो, चाहे स्टालिन परिवार हो, चाहे मुफ्ती परिवार हो, चाहे तथाकथित गांधी नेहरू परिवार हो, ये पूरे के पूरे परिवारवाद की जमात चलाने वाले लोगों को सबसे ज्यादा डर किससे होता है? कहीं ना कहीं जन सामान्य से उभर करके आने वाले नेताओं से, और जिन लोगों ने कहीं ना कहीं पूरे भारत का और खास करके ग्रामीण तबके से आने वाले लोगों के लिए कार्य करने का जिन लोगों ने काम किया।
हम्म।
देश में 2014 के बाद आपने देखा होगा कि आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में किस प्रकार से सरकार बनी और जन सामान्य ने कैसे उनको नेता माना, और फिर से बाद में भी आपने देखा कि लगातार हमारी सरकार जो है वो चलती आ रही है।
हम्म। हम्म।
ठीक यही हाल महाराष्ट्र में हुआ। महाराष्ट्र में ओबीसी वर्ग से आने वाले, एससी एसटी वर्ग से आने वाले, मराठा आत्मसम्मान को बनाए बचाए रखने वाले जो लोग हैं, खास करके मराठा आत्मसम्मान को पूरे भारत में जिन लोगों ने फैलाया, वैसे लोगों को अपमानित करने के लिए इन लोगों ने नया तरीका अपनाया है कि झूठ बोलो, जोर से बोलो, बार बार बोलो, और इतनी बार बोलो कि झूठ जो है वो सच लगने लगे।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं ऐसे लोगों के ऊपर एफआईआर तो होनी ही चाहिए और ऐसे लोगों के ऊपर मानहानि का भी केस होना चाहिए। मेरा स्पष्ट रूप से मानना है कि आदरणीय विनोद तावड़े जी ने जिस तरीके से कहीं ना कहीं विभिन्न राज्यों में अपने संगठनात्मक कौशल से, अपने जिस तरीके की उनकी संगठनात्मक कौशल है और जिस तरीके से पार्टी के अंतर्गत उन्होंने एकजुटता के को आगे बढ़ाते हुए और जिस तरीके से अपने राज्य में भी उन्होंने अंतिम पायदान पे बैठे हुए लोगों के सपनों को किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के मैनिफेस्टो में डलवाने का काम किया और उनको पूरा करने में जो भारतीय जनता पार्टी के विभिन्न नेताओं का योगदान रहा, ये भी देखने की आवश्यकता है।
हम्म। हम्म।
तो एक ऐसा उभरता हुआ नेता किसके लिए खतरा हो सकता है? तो परिवारवाद की जमात चलाने वाले लोगों के लिए। खास करके एक एक करके मैं नाम लेके बताऊंगा। अगर उद्धव ठाकरे जी की बात करें तो ये कह रहे थे नो वोट जिहाद की बात कर रहे थे, नोट जिहाद की बात कर रहे थे। तो मैं ये पूछना चाहता हूं कि वोट जिहाद, नोट जिहाद, ये तो ऐसे ही लोगों के पार्टियों के अंतर्गत होता है।
हम्म।
और यह भी समझने की बात है कि उद्धव ठाकरे जी जो बार बार जिहाद शब्द से इनको इतना प्यार हो गया है, तो उनको तो अपना जो मुख्य पत्र है जो है सामना, उसका नाम बदल के जिहाद कर देना चाहिए, क्योंकि जिहादी मानसिकता के लोगों के सामने ही तो कहीं ना कहीं नतमस्तक हो चुके हैं ऐसे लोग।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुंबई को मुल्तान नहीं बनने दिया जाएगा, इसके लिए कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी और एनडीए लगातार प्रयासरत रहता है, इसके लिए हम काम करते हैं।
हम्म। नहीं, इस प्रयासरत में मैं आपसे पूछूं कि कहीं आपने देर तो नहीं कर दिया बहुत ज्यादा कि 19 तारीख का मसला है, आप 22 तारीख में आपने आ, क्या वो आपको डैमेज नहीं हुआ जो 20 तारीख का चुनाव रहा?
आप देखिए, बिल बिल्कुल नहीं अभिषेक जी, मेरा स्पष्ट रूप से मानना है जब गरीब के बेटे, मध्यम तबके से आने वाले लोग जो लोग हैं उनके बेटे और खास करके अंतिम पायदान पे बैठे हुए जो लोग हैं उनके सपनों को जीवंत करने की लड़ाई लड़ने वाले जो लोग हैं, जब वो आगे बढ़ते हैं, वैसे लोगों को जब कोई दबाने का काम करता है और परिवारवाद की मंडली जब जबाती जब दबाती है तो विशाल जनसमूह अपने बेटे की रक्षा के लिए, अपने बेटे के मान सम्मान के लिए, मराठा आत्मसम्मान के लिए और उसके अभिमान के लिए और गौरव के लिए कहीं ना कहीं साथ खड़ा होता है किसके?
हम्म।
तो आपने देखा होगा कि कैसे आदरणीय विनोद तावड़े जी के पीछे पूरा जनमानस, पूरे देश का जनमानस खड़ा है और कैसे पूरे देश में जहां भी ये खबरें पहुंची हैं, सारे देश में और खास करके मराठा जनमानस में एक बहुत बड़ा मैसेज गया कि ये परिवारवाद की जमात चलाने वाले जो लोग हैं, जो गलती से किसी न किसी बड़े परिवार में जिनका जन्म हो जाता है और वो अपने परिवार की लेगेसी विरासत को आगे बढ़ाने में असक्षम होते हैं, नकारा होते हैं, तो जो नकारा लोग हैं वो इसी प्रकार के झूठे आरोप और भ्रम फैलाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन इसमें कोई दो मत नहीं है, वो गुलामी किसकी करते हैं यह भी तो महत्वपूर्ण है ना। औरंगजेब फैन क्लब ऐसे नहीं कहा जाता है इन पार्टियों को। औरंगजेब फैन क्लब अर्थात मेरा स्पष्ट रूप से मानना है औरंगजेब इतिहास का गुंडा था और औरंगजेब की मानसिकता को आगे बढ़ाने वाले लोग, मुंबई को मुल्तान बनाने की साजिश रचने वाले लोग, और यह भी देखने की बात है ना, ये जाके किसके आगे नतमस्तक होते हैं। एक ऐसा व्यक्ति जिसकी राजमाता जो है, जिस पार्टी की राजमाता के जो सलाहकार हैं, वो जाकर के कैसे मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट के आतंकियों को छुड़ाने के लिए, उनको प्राणदंड से मुक्ति दिलाने के लिए कैसे जाकर के राष्ट्रपति के घर का दरवाजा खटखटा रहे थे, सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो बात किसकी सुनी जाएगी? जिन लोगों ने लगातार घोटालों की श्रृंखला खड़ी कर दी और लगभग पांच लाख करोड़ से भी ज्यादा देश को चपत लगाने का काम किया जिन लोगों ने, चाहे अगस्ता वेस्टलैंड की बात करें, चाहे नेशनल हेराल्ड स्कैंडल की बात करें, चाहे बोफोर्स घोटाला की बात करें, चाहे वाड्रा डीएलएफ घोटाला की बात करें, कोयला घोटाला की बात करें, चाहे आदर्श घोटाला की बात करें, किसी पार्टी का एक बड़े राज परिवार से आने वाले जो जीजा जी हैं उस पर चर्चा नहीं होगी, किसी के बेटे पर चर्चा नहीं होगी, लेकिन मध्यम तबके से आने वाला जब बेटा अपने कार्यकर्ताओं के साथ बैठ करके समीक्षा करता है कि चुनाव कैसे होगा और चुनाव किस प्रकार से हमारे कार्यकर्ताओं को नीतिगत तरीके से लड़ना चाहिए, संवैधानिक मर्यादाओं का पालन करते हुए कैसे लड़ना चाहिए, अंतिम पायदान पे बैठे हुए लोगों को कैसे एकजुट करना चाहिए, तब जाकर के ये झूठे आरोप लगाते हैं, भ्रम फैलाते हैं।
हम्म। नहीं सुमित जी, ये तो बात पूरा ये, ये तो बात हम्म। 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 हम्म।
ऐसे लोगों को कहीं ना कहीं देश की जनता कभी माफ नहीं करेगी।
अच्छा, ये ये जो मामला हुआ उसके बाद supriya sule का भी एक मसला निकलकर सामने आया जिसमें क्रिप्टो करेंसी का मामला था, आपने देखा भी होगा। तो बीजेपी ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की रात को साढ़े दस बजे, लेकिन उसमें पांच सवाल पूछे गए कि ये आपकी आवाज है या नहीं है, आपने क्रिप्टो करेंसी से पैसा बेचा है नहीं बेचा है, पूरा आईपीएस ने जो आरोप लगाए हैं वो सही है या नहीं है। तो वहां एक, एक मतलब एक चीज देखने को मिलती है, एक तरफ आप सीधे आरोप लगा देते हैं कि नहीं ऐसा है, पांच करोड़ रुपए बांटे ही गए, दूसरी तरफ शायद एक परिपक्वता दिखाई जाती है कि आप जवाब दें, अगर इस तरीके के आरोप लगे हैं तो आप जवाब दें। वहीं एक दूसरी चीज भी चल रही है फिलहाल सोशल मीडिया पर, लोग पूछ रहे हैं कि क्या ये वही सरकार है जिसमें सौ करोड़ रुपए सालाना उगाही के आदेश दिए जाते हैं? क्या ये जो पार्टियां हैं ये अपनी सहयोगी supriya sule से भी पूछेंगी कि एक सौ छियासठ करोड़ रुपए की जो घोषित संपत्ति है वो सिर्फ खेती से आ, उसका जो सोर्स ऑफ इनकम है वो सिर्फ खेती से आ सकता है क्या? जिस तरीके से पी चिदम्बरम साहब ने गमले में मशरूम लगाकर प्रॉपर्टी बनाई थी, कमाई दिखाई थी, क्या वैसे ही है? ये लोग सवाल पूछ रहे हैं।
देखिए अभिषेक जी, मैं तो आपको स्पष्ट रूप से बोलूंगा, लोग तो सवाल ऐसे लोगों से पूछेंगे ही जिन लोगों ने कहीं ना कहीं परिवारवाद की जमात चलाई और परिवारवाद खास करके एक ऐसा परिवारवाद का स्ट्रक्चर तैयार किया। 2014 के बाद तो ये लोग हारे टूटे और थके हुए लोग हैं, घबराए हुए लोग हैं, मोदी जी से डरे हुए लोग हैं और मोदी जी के विजन में कहीं ना कहीं जो समाज के अंतिम पायदान को एकजुट करने में जो लोग खास करके नैसर्गिक रूप से जिनके अंदर नेतृत्व के कौशल हैं, नेतृत्व का गुण है, संगठनात्मक कौशल है और संगठन शक्ति को आगे बढ़ाने की जिनके अंदर जो लोग भूमिका तैयार कर सकते हैं, जब वैसे लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े होते दिखाई देते हैं तो इनकी कलेजे पे सांप लौटने लगते हैं, ये झूठा आरोप लगाते हैं और अपरिपक्व तो हैं ही।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे ही मैंने थोड़े ना कहा कि औरंगजेब फैन क्लब है और औरंगजेब कौन था ये जानने की आवश्यकता है। मैं अंतिम बात एक कहना चाहूंगा आपके कैमरे के माध्यम से। देखिए, महाराष्ट्र की धरती पे एक ऐसे व्यक्ति का जन्म होता है जिन श्रद्धेय बाल गंगाधर तिलक, जिनको लोकमान्य कहा जाता था, और उसी महाराष्ट्र की धरती से अगर कोई ऐसा नेता निकलता है और विभिन्न जो एक ऐसी पुण्यजा भूमि जिसने लोकमान्य के रूप में बहुत सारे नेताओं को दिया, जो कहीं ना कहीं जिनकी भूमिका राष्ट्र निर्माण में, देश की एकता अखंडता में अगर होती है, तो वैसे लोगों पर तो झूठा भ्रम और झूठा आरोप ऐसे ही लोग फैला सकते हैं।
ठीक, एक आखिरी सवाल सुमित जी, क्या राहुल गांधी माफी मांगेंगे? क्या राहुल गांधी, mallikarjun kharge, supriya श्रीनेत को माफी मांगनी चाहिए इस मसले में?
देखिए अभिषेक जी, राहुल गांधी माफी मांगेंगे कि नहीं मांगेंगे, इससे आगे बढ़कर भी एक सवाल है कि राहुल गांधी अपने कुकृत्यों के लिए कितनी बार माफी मांगेंगे और कौन कौन से कुकृत्यों के लिए माफी मांगेंगे।
हम्म
जिस तरीके से अमेरिका में जाकर के राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में जो लोग लिप्त रहते हैं, इल्हान उमर की चर्चा तो हो ही चुकी है, तो वैसे लोगों के साथ फोटो खिंचाना और कैनेडियन बेस्ड आतंकवादी का किस तरीके से ऐसे लोगों के समर्थन में खड़े होकर प्रचार प्रसार, ऐसे लोगों का प्रचार प्रसार करते हुए दिखाई देना, और झारखंड में कैसे एक बहुत बड़ा गैंग चलाने वाले जो लोग हैं, जो धर्मांतरण का धंधा चलाते हैं, वैसे लोगों की तस्वीरें इनकी माताजी के साथ और इनके साथ वायरल होना, तो ये कहीं ना कहीं निर्लज हैं और, और निर्लजतापूर्वक ये लोग बयान देते हैं।
हम्म ठीक। तो विनोद तावड़े पर जो कैश कांड का आरोप लगा था 5 करोड़ रुपए बांटने का चुनाव से ठीक 24 घंटे पहले, वो उस पर अब पलटवार बीजेपी की तरफ से किया गया और कहा गया है कि आपने मेरी और मेरी पार्टी की छवि को खराब करने की कोशिश की है, जिसके लिए 100 करोड़ रुपए का नोटिस भेजा गया। अब देखना बहुत ही दिलचस्प होगा कि राहुल गांधी जो कहते हैं कि मैं राहुल गांधी हूं, सावरकर नहीं हूं, जो माफी मांगूंगा, अब वो माफी मांगेंगे या फिर उनके ऊपर विनोद तावड़े मुकदमा दर्ज करवाएंगे। सुमित जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
दर्शकों, आपको चर्चा कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताइएगा। धन्यवाद।